इस एक बार सारे बच्चे कॉन्ग्रेचुलेशन लिख police वाले का लोंडा है अफसर बन गया स्टैटिस्टिकल ऑफिसर बन गया police वाले का लड़का।
देखो दीजिए।
कितनी खुशी की बात है और मेरा सल्यूट है ऐसे पेरेंट्स को।
खुशी
इसने दी वो स्वर्ग है और इस स्वर्ग के भागी तो आपको भी बनना पड़ेगा और कोई और नहीं बना सकता उस स्वर्ग के भागी आपके माँ बाप को। आप ही बना सकते जो है ना ये अनमोल है।
ये खुशी
इसकी कोई कीमत माइकाला लगा ही नहीं सकता। अनिल अंबानी को ये खुशी कभी जीवन में नहीं मिलेगी। आप क्या उम्मीद कर रहे होंगे कि जो कंपनी इसके शरीर में इस समय हो रहा है, जो खुशी इसके शरीर में हो रही है मुझसे मिलके और आप सब बच्चों के सामने, इसका कईयों गुना कईयों गुना इसके फादर साहब को वो खुशी महसूस हो रही होगी।
वाला मेरे बेटा।
अरे बस, अरे मेरे भाई भगवान तेरा भला करे। कहाँ का रहने वाला?
सर इलाहाबाद से हूँ।
इलाहाबाद से।
जी सर।
घबरा मत।
जी सर।
पहले पानी वानी पी तो।
सर अभी समझ में नहीं आ रहा कि सही में आपसे मिल रहे हैं कि नहीं।
नहीं नहीं तो मुझसे।
सर जब से आपको देखा तो पहली बार तभी से आपसे मिलने की बहुत दिन से इच्छा थी।
अरे अरे बच्चों वाइब्रेशन ऐसे चल रही है।
अब लग रहा है सर सही में आपको
सांस ले पहले तो सांस ले सांस ले सांस ले।
सर मुझे यकीन नहीं हो रहा है ना कि आपसे मैं मिल रहा हूँ।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है। ना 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 ना।
सर आपको इसीलिए छू के देख रहे हैं।
अरे रे रे भाई मेरे।
That is a dream come true.
अरे मेरे बच्चे तू बच्चा है मेरा ऐसी बात नहीं है। देखो ये बच्चा इलाहाबाद से आया है और इस बच्चे का जिस पोस्ट पे सिलेक्शन हुआ है आप में से बहुत सारे बच्चे की ड्रीम जॉब होगी और बहुत सारे बच्चों को अवेयरनेस ही नहीं होगी। बिल्कुल स्टेबल हो जा।
<laughs> जी सर.
तो ये बता मेरे बच्चे के किस पोस्ट पे तेरा सिलेक्शन हुआ है?
Sir statistical officer.
Statistical officer JSO post पे इसका सिलेक्शन हुआ है और रैंक क्या है मेरे बच्चे तेरी?
Ji sir ji sir JSO. Sir thirty one.
Thirty one इसकी रैंक है, इकतीस इस बच्चे की रैंक है। तो मैं चाहता हूं आप सब इस बच्चे को बधाई दें कमेंट्स में ताकि आप इस बच्चे से मोटिवेट हो पाए। इलाहाबाद से मम्मी पापा क्या करते
सर मेरी मम्मी हाउस वाइफ हैं और पिताजी police विभाग में है।
हैं? यूपी police में?
सर जी यूपी police में है।
देखो police वाले का लोंडा है अफसर बन गया, स्टैटिस्टिकल ऑफिसर बन गया police वाले का लड़का।
जी
कितनी खुशी की बात है और मेरा सल्यूट है ऐसे पेरेंट्स को। देखिए इसके माता पिता ईमानदार रहे होंगे, इसके पिताजी police में ईमानदार रहे होंगे तभी ये कामयाबी आई है।
सर मेरे पिताजी का रिटायरमेंट अभी तीन महीने बाद है तो फिर मैं सोच रहा था कि सर उसके पहले ही मेरी जॉब लग जाए।
अरे वाह वाह। देखिए सच बात यह है कि
सर मैं अपने पिताजी को रिटायरमेंट का इससे अच्छा तोहफा नहीं दे सकता था।
नहीं दे सकता, नहीं दे सकते, इसमें कोई दो राय नहीं है। और मेरे बच्चे न...
सर मुझे उससे भी ज़्यादा खुशी आपसे मिल रही। आप सर गवर्नमेंट जॉब के बाद भी आपने आज जो खड़ा किया है वो किसी उससे कम नहीं है।
नहीं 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 नहीं। अरे नहीं नहीं मेरे बच्चे,
आप सर पढ़ाते हैं तो पढ़ाने के बाद आपने जो जो बताया यूट्यूब पे मेरे लिए सर किसी इंस्पिरेशन से कम नहीं है ये।
अरे मेरे बच्चे thank you. नाम क्या है तेरा बच्चे?
सर मेरा नाम आलोक द्विवेदी है।
आलोक द्विवेदी। पता है इस बच्चे में कंपन आ रहा है, ये मतलब बहुत इमोशनल बच्चा है ये। और आप एक बात समझना कि हम अपने पूरे जीवन में ना अपने माँ बाप का कभी कर्ज नहीं उतार सकते। भगवान ने ऐसी कोई युक्ति बनाई ही नहीं जिससे उस कर्ज को उतारा जा सके। लेकिन सच ये है कि इसके फादर तीन महीने बाद रिटायर होने वाले हैं और ये अपने फादर से भी बड़े ग्रेड पे पे इसने अपने फादर साहब की रिटायरमेंट से पहले ही सिलेक्शन ले दिया। आप क्या उम्मीद कर रहे होंगे कि जो कंपनी इसके शरीर में इस समय हो रहा है, जो खुशी इसके शरीर में हो रही है मुझसे मिलके और आप सब बच्चों के सामने, इसका कईयों गुना कईयों गुना इसके फादर साहब को वो खुशी महसूस हो रही होगी और वो अपने यार दोस्तों को, अपने ग्रुप में, अपने रिश्तेदारी में, अपने समाज में ऐसे सीना चौड़ा करके बता रहे होंगे कि मेरे बच्चे ने मेरा नाम रोशन कर दिया। मेरे बच्चों, हम इन्हीं कामों के थ्रू, इन्हीं स्टेप्स के थ्रू अपने माँ बाप के जीवन को खुशहाल कर सकते हैं, उनको खुशी दे सकते हैं। क्योंकि ये खुशी जो है ना, ये अनमोल है, इसकी कोई कीमत माइकाला लगा ही नहीं सकता। अनिल अंबानी को ये खुशी कभी जीवन में नहीं मिलेगी, है ना? या किसी और टाटा बिरला को, टाटा को तो छोड़ दीजिए, इनको अडानी पडानी को के बच्चों को कब, उनके पेरेंट्स को कभी ये खुशी नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि वहाँ पे पेरेंट्स की पूरी सपोर्ट होती है बच्चे के बिज़नेस को सेट करने में, लेकिन यहाँ पूरी की पूरी मेहनत इन बच्चों ने अपने दमों पे की हुई है। छोटे छोटे शहरों से, गाँव से निकले हैं, तब जाके यहाँ तक पहुँचे हैं। आप सोचिए आज इसके माँ बाप के जीवन में कितनी खुशी आई होगी। और खुशी छोड़िए, आज इनके माँ बाप का मन क्या कर रहा होगा, मतलब उछल कूद हो रही होगी मन में, मतलब कितनी खुशी की चीज है यार। टीचर के मन में खुशी है, माँ बाप के मन में खुशी है। आप समझते हो माँ के जीवन को? माँ जो है ना, वो जब शादी करके आती है ना, ये बच्चा जिस उम्र में इसकी मदर को मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि मेरी मदर भी लगभग इनसे थोड़ी बड़ी होगी इसकी माता से, बड़ा कठिन जीवन रहा है इनका। जो औरतें रही हैं आज से 15-20 साल पहले, 25 साल पहले जो शादी होके आई हैं, उनका जीवन आसान नहीं हुआ है। वो बहुत कठोर परिश्रमों से, सास नाम जो फ़िल्में देखा करते थे ना, सास हर बात पे तंग करती, ऐसी ही रहती थी व्यवस्थाएँ। ये बेचारी आती थी शादी होके, बहुत छोटी उम्र में इनकी शादी हो जाती थी, हमारी माता हो या इस बच्चे की माता हो, और बड़ा कठोर जीवन जिया है यार इन्होंने। हर दिन हर वक्त संघर्ष किया, संघर्ष किया, सिर्फ़ एक ही चीज के लिए कि यार मेरे जो पौधे दो तीन मैंने बोए हैं ना, ये पौधे किसी दिन बड़े हो जाएँ और बस इनकी छाया एक दिन मुझे मिल जाए, मेरे को स्वर्ग मिल जाएगा। तो इसने वो छाया अपने माँ बाप को आज प्रदान कर दी मेरे बच्चों। वो स्वर्ग है इसकी माता के लिए, जो खुशी इसने दी वो स्वर्ग है। और इस स्वर्ग के भागी तो आपको भी बनना पड़ेगा, और कोई और नहीं बना सकता उस स्वर्ग के भागी आपके माँ बाप को, आप ही बना सकते हैं, आपका परिश्रम ही बना सकता है। तो मेरे बच्चे thank you, तो हाथ मिला। और सर इस बच्चे का जो इंटरव्यू है वो हमारे यूट्यूब चैनल, कौन सा बना है बेटा? नहीं नहीं, चैनल का नाम क्या है जिस पे इंटरव्यू डाल रहे हो? कैरियरविल सेलेक्टेड स्टूडेंट्स करके हमारा एक चैनल बना है जिसपे हम जितने भी हमारे सिलेक्टेड बच्चे हैं उनके इंटरव्यू डाल रहे हैं हमारे टीचर्स के साथ, और इस बच्चे का भी इंटरव्यू हो रहा है और आप इसके जीवन के बारे में वहां जान पाएंगे और आप अपने आप को और से ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट कर पाएँगे और पॉजिटिवली मोटिवेट कर पाएँगे, क्योंकि सफलता का मोटिवेशन सफलता ही है। सफलता का मोटिवेशन सफलतम व्यक्ति है, ना कि कोई टीचर। हम आपको मोटिवेट नहीं कर सकते। ये जो सिलेक्शन है ना, ये जो कंधे उठे हुए, ये आपको उठाएँगे और ऊंचाइयों तक और बुलंदियों तक लेके जाएँगे।
और सर से बड़ा मोटिवेशन कौन है? सर कहाँ से कहाँ तक पहुँचे हैं?
अरे मेरे भाई, नहीं नहीं, हम तो हम तो अब उस स्टेज पे आ गए हैं कि सब कुछ नेचर कर देते।
बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। सर मैंने आपके वीडियोस देखे हैं ना।
अरे मेरे भाई थैंक यू थैंक यू ठीक है मेरे बच्चों, ठीक है मेरे बच्चे, तेरे को ढेरों ढेरों शुभकामनाएँ और तू गले मिल, पैर नहीं छू। ये खुशी होती है एक टीचर के लिए जो अपरंपार होती है और अनमोल होती है, जिसको लफेबाज नहीं पा सकते, एक टीचर ही पा सकता है और उसके स्टूडेंट ही उसको ये खुशियाँ दे सकते हैं। और ये खुशियाँ शायद पंद्रह, बीस, पचास लाख में खरीदी भी नहीं जा सकती हैं, है ना? और जिसमें जमीर ज़िंदा होता है वो अपनी खुशियों को बेचता भी नहीं है। मेरे बच्चे थैंक यू आपका धन्यवाद बहुत बहुत।
सर एक फ़ोटो आपके साथ।
हाँ हाँ बिल्कुल, एक फोटो।
अरे आ गया बेटे।
हाँ पापा।
पापा पानी।
और बेटा तेरी पढ़ाई कैसी चल रही है?
बढ़िया चल रही है पापा। <laughs> इसकी तरह थोड़ी दिन भर फ़ोन में लगा रहता हूँ। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था?
Lord Warren Hasting.
इंप्रूवमेंट महसूस कर सकते हैं। तो बच्चों, इसी तरह से सही जवाब देते रहिए और आगे बढ़िए Careerwill के साथ, जहां आपको मिलेंगे India's best educators, best quality और कंटेंट के साथ। इसी के साथ आपको मिलेगा UPSC batch, NTSE batch, vocabulary batch, English spoken batch. तो आज ही डाउनलोड करें Careerwill App.